नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi और laxmikanth की 103rd वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं। क्या-क्या देखने वाले हैं इस वीडियो में, तो इस वीडियो में बात करेंगे Motions के बारे में। Motions के जितने भी प्रकार हैं, जैसे substantive motion, substitute motion, subsidiary motion, subsidiary motion में ancillary motion, superseding motion, amendment, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। फिर देखेंगे Closure Motion, फिर Privilege Motion, फिर Calling Attention Motion, Adjournment Motion, और कोशिश करेंगे कि आज के आज No-confidence Motion और Confidence Motion को भी मैं कंप्लीट करके आपको बता दूं। तो आगे बढ़ने से पहले अब तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो दोस्तों तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वीडियो पर लाइक का बटन, मेरे द्वारा बनाई गई और वीडियोस को देखने के लिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर भी बन सकते हैं। उसके साथ साथ इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे आपकी जेन्युइन क्वेरीज को जवाब दूंगा। साथ साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे पीडीएफ वगैरह आपको मिलती रहती है। मैं laxmikanth वगैरह की तो पीडीएफ नहीं देता हूँ, बट जो एडिटोरियल और मैं जो डेली वीडियोस डालता हूं उनके अपडेट आपको वहां जरूर मिल जाएंगे, क्योंकि यूट्यूब सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन नहीं देता है। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं Motion। Motion क्या है? देखिए, एक सिंपल डेफिनेशन है, no discussion on a matter of general public importance can take place except on a motion made with the consent of the presiding officer. कहने का मतलब यह है कि भैया हाउस के अंदर, चाहे वो लोकसभा हो चाहे वो राज्यसभा हो, राज्यसभा के अंदर किसी भी इशू पे डिस्कशन होने से पहले एक मोशन को पास करना पड़ेगा। तो उस मोशन को आप पास करोगे, उस मोशन में किसी एक पर्टिकुलर इशू, किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में होगा, और उस मोशन को जब प्रिसाइडिंग ऑफिसर अपना कंसेंट दे देगा, उसके बाद जो हाउस है, चाहे वो लोकसभा हो चाहे वो राज्यसभा हो, उसके ऊपर डिस्कशन कर सकता है। जो हाउस है वो एक्सप्रेस करता है अपने डिसीजंस को, अपने ओपिनियंस को on various issues through the adoption और रिजेक्शन ऑफ मोशन। तो भैया देखिए, इन Motions को पहली बात मूव कौन कर सकता है? मिनिस्टर्स भी मूव कर सकते हैं और प्राइवेट मेंबर्स मूव कर सकते हैं। यानी जो मिनिस्टर्स हैं वो भी मोशन लेके आ सकते हैं, जो प्राइवेट मेंबर है, जो मिनिस्टर नहीं है, वो भी अपने बिहाफ पे मोशन लेके आ सकते हैं। उन Motions में किसी एक पर्टिकुलर इशू के रिस्पेक्ट में कुछ पॉइंट्स लिखे होंगे। उन मोशन पे जब वोटिंग होगी हाउस के अंदर, तो कुछ लोग फेवर में वोटिंग करेंगे, कुछ लोग अगेंस्ट में वोटिंग करेंगे। जो मेजॉरिटी होगी उस हिसाब से मोशन को एक्सेप्ट या रिजेक्ट कर दिया जाएगा। उस मोशन के ऊपर वोटिंग कराने से पहले एक बहुत तगड़ी डिबेट होगी हाउस में, और उस डिबेट के समय पे अलग-अलग जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वो अपने अपने व्यू पॉइंट लेंगे किसी भी मोशन पे, किसी भी पॉलिसी पे, बिल पे, एक्ट पे, नोटिस पे, रेजोल्यूशन पे, कुछ भी कह लीजिए। ओके, तो देखिए, जो भी Motions मूव किए जाते हैं वो नॉर्मल कर तीन प्रकार के होते हैं। पहला प्रकार है सब्सटेंसिव मोशन, दूसरा प्रकार है सब्सटीट्यूट मोशन, तीसरा प्रकार है सब्सिडरी मोशन। सब्सिडरी मोशन को तीन और पार्टों में डिसाइड किया गया है, मतलब डिवाइड किया गया है। एक है एंसिलरी मोशन, एक है सुपरसीडिंग मोशन, एक है आपका अमेंडमेंट। सबसे पहले सब्सटेंसिव मोशन।
सब्सटेंसिव मोशन एक तरीके का इंडिपेंडेंट प्रपोजल होता है। अगर आप सब्सटीट्यूट और सब्सिडरी नाम के शब्द को समझ जाओ, सब्सटीट्यूट मतलब किसी दूसरी जगह के कुछ दूसरी चीज आ गई, सब्सिडरी मतलब एक से इंफीरियर। तो अगर सब्सटीट्यूट सब्सिडरी को छोड़ दो तो जो सब्सटेंसिव मोशन होता है ये एक इंडिपेंडेंट प्रपोजल होता है। और सब्सटेंसिव मोशन में बहुत इंपॉर्टेंट चीजें लेके आई जाती हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर आपको प्रेसिडेंट का इंपीचमेंट करना है तो ये एक बहुत मेजर इशू है। अगर प्रेसिडेंट के इंपीचमेंट के लिए कोई मोशन लेके आया जा रहा है लोकसभा में, राज्यसभा में, तो this is a very major issue. तो इसके लिए आपको सब्सटेंसिव मोशन पास करना पड़ेगा। या फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को हटाना है, तो इस तरीके की अथॉरिटीज के रिमूवल से रिलेटेड जो भी मोशन आएगा दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, और इसलिए इसको बोला जाएगा सब्सटेंसिव मोशन, जो कि पूरी तरीके से इंडिपेंडेंट होता है और बहुत इंपॉर्टेंट इश्यूज में इनको उठाया जाता है। वहीं पे जब आप सब्सटीट्यूट मोशन की बात करते हो तो सब्सटीट्यूट मोशन एक अल्टरनेटिव की तरह रखा जाता है। समझिए यहाँ पे बात को, सब्सटेंसिव मोशन एक इंडिपेंडेंट मोशन है और किसी मेजर चीज पे इसको लेके आया जाएगा। सब्सटीट्यूट मोशन किसी दूसरे मोशन के सब्सटीट्यूट की तरह इंट्रोड्यूस किया जाता है, यानी एक ओरिजिनल मोशन ऑलरेडी आ चुका है और इस ओरिजिनल मोशन के अगेंस्ट एक दूसरा मोशन एज एन अल्टरनेटिव आप लेके आने की कोशिश कर रहे हो। तो ओरिजिनल मोशन कुछ था, ओरिजिनल मोशन में हो सकता है कि लोकसभा राज्यसभा में प्रॉपर तरीके से बातचीत ना हो पा रही हो, तो ओरिजिनल मोशन की वजह से मान लीजिए कोई डेडलॉक हो गया और उसको पास नहीं कराया जा पा रहा है, तो आप एक सब्सटीट्यूट मोशन ले आओ जो ओरिजिनल मोशन में थोड़े बहुत चेंजेस करके कुछ इस प्रकार से चीजों को सामने लेके आए कि जो मेजॉरिटी मेंबर्स हैं लोकसभा के राज्यसभा के वो उसको अप्रूव कर दें, तो इसको बोला जाएगा सब्सटीट्यूट मोशन। और सब्सटीट्यूट मोशन को अगर एक्सेप्ट कर लिया जाता है तो ओरिजिनल मोशन हटा दिया जाता है। तो मतलब कि सब्सटीट्यूट मोशन इंडिपेंडेंट तरीके से नहीं आता है, एक ओरिजिनल मोशन आपने ऑलरेडी इंट्रोड्यूस कर दिया हाउस में, चाहे लोकसभा में किया चाहे राज्यसभा में किया, उस ओरिजिनल मोशन पे हामी नहीं भर पा रहे हैं सब लोग मिलके, तो उस केस में क्या किया कि भैया एक सब्सटीट्यूट मोशन ले आए ताकि ओरिजिनल मोशन में जो प्रॉब्लम्स आ रही हो उन प्रॉब्लम्स को स्किप करके नई चीज ले आई जाए, तो इसको बोला गया सब्सटीट्यूट मोशन। ओके, अगर सब्सटीट्यूट मोशन अडॉप्ट हो गया तो ये ओरिजिनल मोशन को सुपरसीड कर देता है। और फिर फाइनली हम लोग पहुंचते हैं सब्सिडरी मोशन पे। सब्सिडरी मोशन क्या होता है कि हाउस में ऑलरेडी एक दूसरा मोशन पास हो रखा है या उसके ऊपर बहस हो रही है और उस दूसरे मोशन में कुछ चेंजेस करने के लिए आप इस सब्सिडरी मोशन को ले आए। मतलब ये जो सब्सिडरी मोशन होता है ये बिल्कुल भी इंडिपेंडेंट नहीं है, इसकी अलग से कोई वैल्यू, कोई औकात, कोई भी इसका सिग्निफिकेंस नहीं है, ना ही ये हाउस के डिसीजन को बता सकता है। सब्सिडरी मोशन का मतलब ये है कि ओरिजिनल मोशन के रेफरेंस में उस ओरिजिनल मोशन में कुछ चेंजेस करने हैं या फिर कुछ अल्टरनेटिव प्रपोज करने हैं, तो आप सब्सिडरी मोशन आए। जैसे कि आप एंसिलरी मोशन की बात कर लो, तो एंसिलरी मोशन क्या है? It is used as a regular way of proceeding with various kinds of businesses. तो भैया एक ओरिजिनल मोशन के अंदर अलग-अलग प्रकार के जो बिजनेस है उन बिजनेस के साथ आगे बढ़ाने के लिए एक एंसिलरी मोशन आप ले आए। सुपरसीडिंग मोशन क्या होता है कि भाई मान लीजिए एक मोशन के रिस्पेक्ट में, एक ओरिजिनल मोशन के रिस्पेक्ट में कोई एक इशू है और उस इशू के ऊपर लोकसभा या राज्यसभा में बहस चल रही है, अभी बहुत बहस हो गई, उस बहस को बंद करके किसी और इशू की तरफ ध्यान ले जाने के लिए आपने सुपरसीडिंग मोशन इंट्रोड्यूस कर दिया। तो क्या हुआ सुपरसीडिंग मोशन में कि ओरिजिनल मोशन जो आया था उसके अंदर एक टॉपिक था, उस टॉपिक के ऊपर बहस चल रही थी, एक टॉपिक के ऊपर बहुत बहस चल गई, तो उस टॉपिक की बहस को बंद करके किसी दूसरे इशू पे जाने के लिए आपने क्या कर दिया, सुपरसीडिंग मोशन पास कर दिया। और अमेंडमेंट मोशन क्या होता है कि भैया ओरिजिनल मोशन के एक छोटे से पार्ट को मॉडिफाई करना है, सब्सटीट्यूट करना है, कुछ चेंजेस करने हैं, तो आप अमेंडमेंट मोशन ले आए। तो सब्सिडरी मोशन एक ओरिजिनल मोशन के रेफरेंस में होता है। सब्सिडरी मोशन की अपनी अलग से कोई पहचान, कोई सिग्निफिकेंस, कोई इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं है, वो बस एक ओरिजिनल मोशन में कुछ चेंजेस करने के लिए लाया गया है, जिसमें सुपरसीडिंग मोशन बता दिया, अमेंडमेंट मोशन बता दिया और एंसिलरी मोशन बता दिया। अब इस बात के पूरे चांसेस है कि आपको चीजें शायद समझ में ना आई हो, एंसिलरी, सुपरसीडिंग, अमेंडमेंट, लेकिन देखिए बहुत ज्यादा डिटेल में इसमें घुसने की जरूरत है नहीं, ठीक है। सब्सटेंसिव मोशन मतलब समझ लीजिए बहुत बड़ा, कोई बहुत इंपॉर्टेंट मोशन जिसको अलग से डिस्कस करने की जरूरत है। सब्सटीट्यूट मोशन कि भैया ओरिजिनल मोशन में कुछ प्रॉब्लम आ गई तो सब्सटीट्यूट लाके उस ओरिजिनल को सुपरसीड करके कुछ नया करने की कोशिश की जा रही है। और सब्सिडरी में तीन पार्ट्स हो गए। सब्सिडरी एक ओरिजिनल के हमेशा रेफरेंस में होगा जिसमें तीन अलग-अलग पार्ट्स हैं, उन अलग-अलग पार्ट्स में उतना घुसने की जरूरत नहीं, उतने काम की चीज ये है नहीं। एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से तो कभी आपने शायद इन मोशंस को सुना होगा भी नहीं। ज्यादातर कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में भी इन मोशन को पढ़ाया जाता नहीं है, जितना इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको पूरा पढ़ा रहा हूं। जैसे कि फॉर एग्जांपल इसमें एक मोशन आता है Closure Motion. अब सुनिए, जितने भी तरीके के मोशन मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं, चाहे वो Closure Motion हो, चाहे वो Privilege Motion हो, चाहे वो Calling Attention Motion हो, चाहे वो Confidence Motion हो, चाहे वो Adjournment Motion हो, वो इन तीन Motions में से एक टाइप का होता है। ये जो मैंने Motions के प्रकार बताए हैं ना, ये दुनिया भर में चलते हैं। तो substantive motion, substitute motion, subsidiary motion, दुनिया भर में जहां जहां भी पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है, Motions को इन तीन प्रकार में, Motions को इन तीन प्रकार में सेग्रीगेट किया जाता है। अब हम बात करते हैं हमारी पार्लियामेंट में किस किस प्रकार के Motions का इस्तेमाल किया जाता है। ये जो Motions हैं या तो वो सब्सटेंसिव होंगे, सब्सटीट्यूट होंगे, सब्सिडरी होंगे। अभी ये जानना जरूरी नहीं कि कौन सब्सटेंसिव, कौन सब्सटीट्यूट, कौन सब्सिडरी है, ये कभी पूछा नहीं जाता। लेकिन अलग-अलग Motions क्या हैं इनके बारे में हमको पता होना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी पार्लियामेंट के रिस्पेक्ट में ये सारे Motions न्यूज में रहते हैं, तो अगर ये न्यूज में है तो इनके बारे में एक बेसिक जानकारी होना जरूरी है। तो सबसे पहले हम लोग बात कर रहे हैं किसकी, Closure Motion की। Closure Motion क्या है? It is a motion moved by member to cut short the debate on a matter before the house. If the motion is approved by the house, debate is stopped forthwith and matter is put to vote.
यानी कि हाउस में किसी एक मैटर से रिलेटेड डिबेट चल रही है और भैया डिबेट काफी समय से चल रही है, तो उस डिबेट को बीच में रोक के उस मोशन पे, उस पर्टिकुलर मैटर पे अगर एक डिसीजन लेना है तो उस मैटर को वोट पे डालना पड़ेगा। अभी वोटिंग पे डालने के लिए Closure Motion साइन करना पड़ेगा, मतलब कि एक जो डिबेट चल रही है, अब डिबेट बंद करो भाई, डिबेट को क्लोज करो, तो Closure Motion. अभी ये क्लोज करना चार तरीके से होता है। एक तरीका है आपका सिंपल Closure, दूसरा है Closure बाय कंपार्टमेंट्स, तीसरा है कंगारू Closure, चौथा है गुलेटिन Closure. सिंपल Closure में क्या होता है कि एक पर्सन उठ के मोशन मूव करेगा और बोलेगा कि भैया इस एक टॉपिक पे बहुत हो गई, बहुत इनफ इज इनफ, बहुत ज्यादा हम इसको डिस्कस कर चुके हैं, it has been sufficiently discussed. अब सिंपल Closure के थ्रू इस मोशन को वोट पे डालने की कोशिश करेगा वो। दूसरा होता है Closure बाय कंपार्टमेंट। तो मान लीजिए किसी बहुत बड़े इशू पे बात हो रही है, मान लीजिए जीएसटी को पास कराने के इशू पे बात हो रही है, तो जीएसटी जैसे किसी बहुत बड़े लेंदी आप कह सकते हो बिल पे या एक्ट पे बात हो रही है, तो उस केस में आप क्या कर सकते हो कि आप उस पूरे इशू को छोटे-छोटे हिस्से में तोड़ दो। तो कोई बहुत बड़ा इशू है तो आप उसको छोटे-छोटे हिस्से में तोड़ दो, छोटे-छोटे पार्ट्स में तोड़ दो। तो एक बड़ा सा इशू मान लीजिए उसको आपने पांच पार्टों में तोड़ दिया। अभी पांच पार्ट में आपने चीजों को सेग्रीगेट कर दिया ओवरऑल इशू के। अब जब डिबेट चलेगी तो डिबेट में इन पार्ट्स को आप रेफरेंस देके अपनी डिबेट को आगे बढ़ा सकते हो। होता क्या है कि जब एक रेजोल्यूशन, एक मोशन इकट्ठा आपके सामने आता है तो उसकी इंट्रीकेसीज और नुएंसेस को उतना ज्यादा एनालाइज करना मुश्किल हो जाता है। लेकिन आप किसी एक बिल को या किसी बड़े रेजोल्यूशन या एक्ट को छोटे-छोटे भागों में बांट दोगे तो फिर उन भागों के हिसाब से जो डिबेट करना है वो काफी आसान हो जाएगा। तो जो डिबेट है उस डिबेट में सारे पार्ट्स को डिस्कस किया जाएगा। तो पार्ट वन में कोई कमी है तो कोई बोल सकता है, पार्ट टू में है, पार्ट फोर में है, पार्ट फाइव, पार्ट थ्री में अगर किसी को कोई कमी लगती है तो वो डिबेट के दौरान पूछ सकता है। और जब वोटिंग होगी तो वोटिंग पार्ट वाइज होगी, यानी पार्ट वन पे अलग से वोटिंग पड़ेगी, हाँ भाई कौन फेवर में कौन अपोज में, पार्ट टू पे अलग पड़ेगी, पार्ट थ्री पे अलग पड़ेगी, पार्ट फोर पे, पार्ट फाइव पे। तो ओवरऑल इशू में कितने पार्ट पे अप्रूवल है और कितने पार्ट पे अपोजिशन है, इससे पता चल जाएगा कि ओवरऑल ये जो इशू है इसका फ्यूचर क्या है। इसको बोलते हैं Closure बाय कंपार्टमेंट। तीसरा आता है भाई आपका क्या, तीसरा आता है आपका कंगारू Closure। कंगारू Closure में क्या होता है, कंगारू Closure में क्या होगा कि भैया किसी एक इंपॉर्टेंट इशू के, मतलब आप कह लीजिए किसी एक इशू के जो सबसे इंपॉर्टेंट क्लॉजेस होंगे, जो सबसे इंपॉर्टेंट प्रोविजंस होंगे, केवल उनके ऊपर डिबेट होगा और वोटिंग होगा। यानी एक बड़ा इशू है, उसमें माइनर क्लॉजेस को साइड हटाओ, जो मेजर क्लॉजेस है उनको उठा के सेंटर में रखो, उसके ऊपर बहस करो, फिर वोटिंग करो, ठीक है। और जो अनइम्पॉर्टेंट क्लॉजर हैं उनको पास ही माना जाएगा, उनको स्किप कर दिया जाएगा, उनको पास माना जाएगा वोटिंग में अगर ओवरऑल इशू निकल जाता है। और फिर finally guillotine closure. Guillotine closure में क्या होता है कि देखिए जो अनडिस्कस्ड क्लॉजेस हैं एक बिल के या रेजोल्यूशन के, वो इंपॉर्टेंट हो चाहे ना हो। कंगारू Closure में क्या हो रहा है कि आपने सबसे इंपॉर्टेंट इश्यूज को उठा, डिबेट किया और वोट पे डाल दिया पूरे इशू को। अनइम्पॉर्टेंट इश्यूज को आपने डिस्कस ही नहीं किया और पास मान लिया। लेकिन गिलेटीन Closure में क्या होगा कि आप एक एक करके इशू को डिस्कस कर रहे हो। अभी जितने इशू डिस्कस हो गए हो गए, जो नहीं डिस्कस हुए टाइम की कमी की वजह से आप पूरे के पूरे इशू को वोट पे डाल दो। अभी नहीं डिस्कस हुए तो हम क्या कर सकते हैं, हमें टाइम की कमी है तो हमने उसके ऊपर वोटिंग करा दी। तो गिलेटीन Closure में जो अनडिस्कस्ड क्लॉजेस हैं उनको छोड़ के सीधे सीधे वोटिंग डालो, क्योंकि समय नहीं है। तो समय की कमी की वजह से मान लो डिस्कशन पूरा नहीं हो पाया है तो भैया for the want of time आप जल्दी जल्दी वोटिंग करा दो, अगर कुछ चीजें छूट गई हैं तो उनको छूट जाने दो। ये होता है आपका गिलेटीन Closure. हम बात की जाए Privilege Motion की, तो Privilege Motion होता है breach of parliamentary privileges by a minister. देखिए एक मिनिस्टर को बहुत सारे पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस मिलते हैं, लेकिन अपने इन पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस का गलत इस्तेमाल करके मिनिस्टर कुछ गलत काम करे, जैसे कि फॉर एग्जांपल मिनिस्टर किसी एक फैक्ट के बारे में गलत तरीके से देश को बताए। देखिए एक minister on the floor of Lok Sabha, Rajya Sabha जो भी बोलता है उसको केवल लोकसभा राज्यसभा नहीं चुन रहा होता, पूरा का पूरा देश सुन रहा होता है। तो मान लीजिए कोई मिनिस्टर फैक्ट्स को विदहोल्ड करता है या रॉन्ग इंफॉर्मेशन देता है, डिस्टॉर्टेड फैक्ट्स देता है, तो उसके खिलाफ Privilege Motion पास किया जा सकता है। तो this motion is moved by a member when he feels that a minister has committed a breach of privilege of the house or one or more of its members by withholding facts of a case or by giving wrong or distorted facts. यानी wrong और distorted facts को देने की वजह से एक मिनिस्टर ने हाउस के Privilege को ब्रीच किया है, तो इसको, इसके अगेंस्ट आप क्या करोगे, Privilege Motion. यहां पे मिनिस्टर को सेंसर किया जाता है, यानी मिनिस्टर को एक तरीके की वार्निंग दी जाती है कि ये जो आप कर रहे हैं ना ये गलत कर रहे हैं, अगर Privilege Motion पास हो जाए। नॉर्मल अगर केसेस में Privilege Motion को रोक देती है ruling party, but Privilege Motion लाया इसलिए जाता है कि कोई minister on the floor of the house खड़े होकर कोई ऐसी बात बोल रहा है जो कि सही नहीं है, जो कि गलत है, जहां पे फैक्ट्स को डिस्टॉर्ट किया गया है, इंफॉर्मेशन को विदहेल्ड किया गया है, गलत तरीके से देश के सामने चीजों को रिप्रेजेंट किया जा रहा है, तो उसके खिलाफ Privilege Motion आप मूव कर सकते हो। फिर बात करते हैं किसकी, Calling Attention Motion की। Calling Attention Motion में क्या होता है कि पार्लियामेंट में एक मोशन को इंट्रोड्यूस किया जाएगा किसी मेंबर के द्वारा, जिससे एक मिनिस्टर के अटेंशन को बुला जाएगा, बुलाया जाएगा किसी एक matter of urgent public importance पे, और उससे एक अथॉरिटेटिव स्टेटमेंट लिया जाएगा उस मैटर पे। यानी कि मान लीजिए पार्लियामेंट में दुनिया भर की बातों पर बहस चल रही है और कोई एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू है जिसके ऊपर पार्लियामेंट बात नहीं कर रहा है। मैं आपको एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल देता हूं। हाइपोथेटिकल एग्जांपल मतलब कि ये हुआ नहीं, बट मैं एग्जांपल दे रहा हूं कि मान लीजिए पार्लियामेंट का सेशन चल रहा है और कोरोना की वजह से माइग्रेंट क्राइसिस चल रही है, हालांकि उस समय पे पार्लियामेंट का सेशन नहीं चल रहा था, तो मान लीजिए पार्लियामेंट में दुनिया भर के बिल के ऊपर बहस हो रही है और माइग्रेंट क्राइसिस के ऊपर बहस नहीं हो रही है, तो यहां पे Calling Attention Motion को खींच के लाया जा सकता है। और Calling Attention Motion के तहत लोकसभा या राज्यसभा का कोई भी एमपी किसी भी मिनिस्टर से सवाल पूछ सकता है कि भाई ये जो देश में माइग्रेंट क्राइसिस चल रही है इसके लिए आप क्या कर रहे हैं, ये तो बहुत अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस का मैटर है, what are you doing in this thing. तो ये होता है Calling Attention Motion कि देश में कोई एक बहुत ऐसा इंपॉर्टेंट इशू है जिसके ऊपर किसी का ध्यान नहीं जा रहा है, उसके ऊपर ध्यान करने के लिए आपने क्या किया, उसके अटेंशन को कॉल कर लिया मिनिस्टर के, तो बोला गया Calling Attention Motion. ये भी एक इंडियन इनोवेशन है पार्लियामेंट्री प्रोसीजर में। तो इससे पहले मैंने आपको बताया था कि जीरो आवर एक इंडियन इनोवेशन था पार्लियामेंट्री प्रोसीजर में, Calling Attention Motion भी एक इंडियन इनोवेशन है पार्लियामेंट्री प्रोसीजर में। इसको उन्नीस सौ चौवन से लेकर अब तक इस्तेमाल किया जा रहा है, 1954 से इस्तेमाल किया जा रहा है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया था, zero hour is not written in rules of procedure, but calling attention motion is mentioned in rules of procedure. तो जो रूल्स ऑफ प्रोसीजर होते हैं लोकसभा के राज्यसभा में, उसमें जीरो आवर के बारे में तो नहीं लिखा है, लेकिन Calling Attention Motion के बारे में लिखा है। ये बात आप याद रखिएगा। और फिर आते हैं हम लोग किस पे, Adjournment Motion पे। देखिए Adjournment Motion क्या है, मैं आपको सीधे सीधे बताता हूं। पब्लिक कोई ऐसा मैटर जो अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस का है उसके ऊपर पार्लियामेंट के अटेंशन को लेके आना है। लेकिन अब आप बोलोगे कि सर Calling Attention Motion में भी तो अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस के मैटर को लेके आ रहे थे, लेकिन नहीं, Calling Attention Motion से थोड़ा ज्यादा सीवियर होता है ये Adjournment Motion. Adjournment Motion को पार्लियामेंट में एडमिट करने के लिए 50 मेंबर्स का सपोर्ट चाहिए, ठीक है। और ये जो Adjournment Motion है ये normal business of the house को इंटरप्ट कर देता है, मतलब ये खतरनाक है। This is way severe than calling attention motion. Calling attention motion में तो बस आप एक मिनिस्टर का ध्यान लेके आ रहे हो किसी एक पर्टिकुलर इशू की तरफ। Adjournment Motion को तो पास कराने के लिए कम से कम 50 मेंबर्स का अप्रूवल चाहिए, और जब वो अप्रूव हो जाएगा तो पार्लियामेंट का ध्यान आएगा किसी एक मैटर की तरफ जो कि अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस का है। और Adjournment Motion को एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिवाइस माना जाता है। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिवाइस क्यों? क्योंकि अगर आप Adjournment Motion को पास करा देते हो तो basically this is a censure against the incumbent government. पूरा का पूरा जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है हेडेड बाय प्राइम मिनिस्टर, जिसको आप बोल सकते हो गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के अगेंस्ट सेंसर लेके आता है ये Adjournment Motion. इसीलिए ये जो Adjournment Motion है इसको बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिवाइस कहा जाता है। इसीलिए Adjournment Motion को केवल लोकसभा में इस्तेमाल किया जा सकता है, इसको राज्यसभा में इस्तेमाल नहीं किया जा सकता।
और मान लीजिए Adjournment Motion को लोकसभा में इंट्रोड्यूस कर दिया जाता है, तो अगर एक बार इंट्रोड्यूस कर दिया तो इसके ऊपर जो बहस होगी वो कम से कम ढाई घंटे की होगी, ढाई घंटे से कम की बहस नहीं होगी Adjournment Motion पे। उसके बाद Adjournment Motion में जो भी आप इशू उठा रहे हैं उसमें फैक्चुअल नेचर होना चाहिए, अर्जेंट होना चाहिए, डेफिनेट होना चाहिए और पब्लिक इंपॉर्टेंस उसमें साफ-साफ नजर आना चाहिए। वो किसी एक स्पेसिफिक इशू से जुड़ा होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि आपने मिक्स्ड इशू की वजह से Adjournment Motion उठा दिया। उसके बाद कोई एक ऐसी चीज जो कि रिसेंटली हुई हो और वो बहुत ज्यादा अर्जेंट हो, जैसे कि for example migrant crisis. Migrant crisis इतनी भयंकर थी कि लोग रास्ते में चलते हुए मर रहे हैं, तो माइग्रेंट क्राइसिस जैसे इशू को Adjournment Motion के थ्रू पार्लियामेंट में उठाया जा सकता है। पर जनरली कि यहाँ सरकार काम नहीं कर रही है, सरकार गरीबों पे ध्यान नहीं दे रही है, इस तरीके की हाइपोथेटिकल बातें करके आप Adjournment Motion नहीं उठा सकते। Adjournment Motion में आपको किसी एक स्पेसिफिक इशू को पकड़ना पड़ेगा जो पब्लिक इंपॉर्टेंस से बहुत ज्यादा जुड़ा हुआ है और उसी में आप Adjournment Motion उठा सकते हो। Privilege Motion से रिलेटेड चीजों को आप Adjournment Motion में नहीं उठाओगे। एक ऐसी टॉपिक जिसके ऊपर ऑलरेडी पार्लियामेंट में बहस हो चुकी है, तो मान लीजिए पार्लियामेंट के एक सेशन में माइग्रेंट क्राइसिस के ऊपर ऑलरेडी बहस हो चुकी है, तो जिस चीज के ऊपर ऑलरेडी हाउस डिबेट कर चुका है उस चीज को आप दोबारा Adjournment Motion से नहीं उठा सकते। ऐसा कोई इशू जो कि कोर्ट के सामने पेंडिंग है, it is under the adjudication of court, उस चीज को आप Adjournment Motion में नहीं उठा सकते। और ऐसा कोई इशू जिसको किसी अल्टरनेट मोशन के थ्रू उठाया जा सकता है, Calling Attention Motion के थ्रू उठाया जा सकता है, और आपका आप कह लीजिए Privilege Motion, Closure Motion के थ्रू उठाया जा सकता है, उसको आप Adjournment Motion के थ्रू नहीं उठाओगे। यानी Adjournment Motion के थ्रू आप एक्सेप्शनल इश्यूज को ही उठाओगे, अपनी मर्जी से किसी भी इशू को सामने उठा के नहीं ला सकते। तो it should be very urgent, very important, very specific, क्योंकि यहां पे आप गवर्नमेंट को सेंसर कर रहे हो, गवर्नमेंट से सवाल पूछ रहे हो, गवर्नमेंट पे उंगली उठा रहे हो, तो लोकसभा उठा सकता है केवल, ये भी याद रखिएगा। अब दो Motions के बारे में और बात कर लेते हैं। एक तो है भाई आपका Confidence Motion, एक है आपका No-Confidence Motion। अगर आप No-Confidence Motion की बात करो तो आर्टिकल 75 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन आपने पढ़ा होगा। आर्टिकल 75 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन क्या बोलता है? Council of minister shall be collectively responsible to the Lok Sabha. यानी कि जो गवर्नमेंट है, जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है, वो तब तक काउंसिल ऑफ मिनिस्टर रहेंगे जब तक लोकसभा की मेजॉरिटी उनके साथ है, और लोकसभा की मेजॉरिटी अगर उनके पास से चली गई तो वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर नहीं रहेंगे। तो मान लीजिए कि जो रूलिंग पार्टी है बीजेपी, इसके काम करने के तरीके से मान लीजिए लोकसभा के बहुत से मेंबर्स परेशान हो जाते हैं, और कल की डेट में एक No-Confidence Motion आता है लोकसभा में, जहां पे बीजेपी, बीजेपी अपनी मेजॉरिटी को on the floor of the house साबित नहीं कर पाती है, उस केस में बीजेपी की सरकार गिर जाएगी। No-Confidence Motion बहुत ज्यादा सीवियर है। Adjournment Motion से भी एक लेवल ऊपर चला गया, क्योंकि Adjournment Motion में तो आप सवाल उठा रहे थे गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट को सेंसर कर रहे थे, यहां तो सीधे-सीधे सरकार गिराने की बात हो रही है। तो No-Confidence Motion में अगर मान लीजिए लोकसभा में अपोजिशन उठ के बोलता है कि नहीं भाई हम आपके खिलाफ No-Confidence Motion लेके आ रहे हैं, तो मतलब कि एक वोटिंग डाली जाएगी और लोकसभा में मान लीजिए 543 मेंबर्स हैं, तो 543 मेंबर्स की मेजॉरिटी चाहिए रूलिंग पार्टी को, रूलिंग गवर्नमेंट को, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को। और अगर वो नहीं ला पाए मेजॉरिटी तो सरकार गिर जाएगी, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को हटा दिया जाएगा, फिर नए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को बनाने की कोशिश करेगा प्रेसिडेंट। तो No-Confidence Motion में सिंपली जो सरकार बनी हुई है, यानी जो council of ministers headed by जो प्राइम मिनिस्टर हैं, वो ओवरऑल लोकसभा की मेजॉरिटी को कमांड करते हैं या नहीं करते हैं, इस सवाल पे बहस होगी। फिर बात करिए आप Confidence Motion की। Confidence Motion की क्या जरूरत पड़ी? Confidence Motion की जरूरत इसलिए पड़ी दोस्तों क्योंकि हम लोग कोalition पॉलिटिक्स के जमाने में चल रहे हैं। अभी तो खैर हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो बहुत ताकतवर है, तो कोalition गवर्नमेंट नहीं है, लेकिन अगर आप 2009 से लेकर 2014 का टाइम देखो या 2004 से लेकर 2009 का टाइम देखो, तो वहां पे कोalition पॉलिटिक्स का जमाना था और उससे पहले तो और ज्यादा कोalition पॉलिटिक्स चल रही थी। कोalition पॉलिटिक्स में क्या होती है कि लोकसभा के अंदर किसी एक पॉलिटिकल पार्टी के पास मेजॉरिटी नहीं है कि वो सरकार बना सके, तो उस केस में होगा क्या कि भाई लोग कोalition करेंगे। अब इस कोalition में बंदर बांट सा होने लगता है कि एक पॉलिटिकल पार्टी चार पांच पॉलिटिकल पार्टी के एमपी का सपोर्ट मांग रही है और उसके बदले में उन पॉलिटिकल पार्टी को अच्छे अच्छे कैबिनेट में पोस्ट दे रही है कि हाँ भाई आपके मेंबर को हम हम होम बना देंगे, आपके मेंबर को हम फॉरेन बना देंगे। अभी इस तरीके की जो कोalition पॉलिटिक्स होती है वो देश के लिए अच्छी नहीं होती है, क्योंकि उसमें होता क्या है कि पार्टीज अपनी इंटरनल स्क्वैबल्स में लगी रहती हैं, इंटरनल पॉलिटिक्स में लगी होती हैं, और देश के लिए जो स्ट्रांग डिसीजन लेने वाला काम है ना पार्लियामेंट का, वो पार्लियामेंट नहीं ले पाती, क्योंकि हर पॉलिटिकल पार्टी की अपनी अलग आइडियोलॉजी है। आज की देश में, आज के डेट में अगर हम लोग चाइना से इतना पीछे हैं तो हम लोग इसीलिए पीछे हैं क्योंकि हमारे देश में कोalition पॉलिटिक्स ने डेवलपमेंट प्रोसेस को रोक के रख दिया है। कोalition पॉलिटिक्स में आप एक फॉरेन पॉलिसी स्टैंड नहीं ले सकते, तो वेस्ट बंगाल की गवर्नमेंट बांग्लादेश के साथ एक लिमिट से ज्यादा रिश्ते अच्छे नहीं होने देगी, तमिलनाडु की गवर्नमेंट श्रीलंका के साथ एक लिमिट से ज्यादा रिश्ते अच्छे नहीं होने देगी। तो कोalition पॉलिटिक्स बड़ी खतरनाक होती है। तो मान लीजिए सरकार जो, अब आप समझिए इस तरीके से बात को समझिए और बड़े खुले दिमाग से समझिएगा, इसमें एक छोटी रीजनल अप्रोच अपने दिमाग में मत रखिएगा कि मान लीजिए जो सेंट्रल गवर्नमेंट में लोकसभा में जो सरकार है, उस सरकार को मान लीजिए वेस्ट बंगाल में जो लोकसभा के एमपीज हैं उनसे सपोर्ट चाहिए, तो मान लीजिए लोकसभा के जो वेस्ट बंगाल के एमपीज हैं उसमें 15-20 एमपी का मदद लेके सरकार बना ली, ठीक है, और बड़ी मुश्किल से मेजॉरिटी ले रखी है। अभी वेस्ट बंगाल से रिलेटेड अगर फरक्का बैरेज पे कुछ बात करनी हो या किसी और इश्यू पे बात करनी हो, लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट पे बात करनी हो, और वेस्ट बंगाल की गवर्नमेंट उस पर्टिकुलर इशू को सपोर्ट नहीं करेगी, तो वेस्ट बंगाल की पॉलिटिकल पार्टी क्या बोलेगी कि अगर आप ऐसा करोगे तो हम आपसे लोकसभा में अपना सपोर्ट खींच लेंगे।
और फिर जब कोalition पॉलिटिक्स होती है तो आपको चार अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी के व्यू पॉइंट्स को मानना पड़ता है। उस चक्कर में आप इंडिपेंडेंट डिसीजन नहीं ले पाते हो देश के लिए। जैसे कि इंडिया और श्रीलंका, आपको पता है श्रीलंका के अगेंस्ट ह्यूमन राइट्स रेजोल्यूशन, अभी देखिए United Nations human rights commission है, उसमें कई बार श्रीलंका के अगेंस्ट एक रेजोल्यूशन लेके आया गया है, ओके, कि श्रीलंका अपने यहाँ पे तमिल्स के खिलाफ अत्याचार करता है। अभी श्रीलंका हमारे लिए स्ट्रेटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट है। उस समय पे तमिलनाडु की जो गवर्नमेंट थी वो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट को प्रेशराइज कर रही थी कि नहीं भाई आप श्रीलंका के अगेंस्ट वोट करिए United Nations human rights commission में। हमारी सरकार इसलिए नहीं करना चाहती थी क्योंकि चाइना श्रीलंका के अंदर घुस के अपनी पावर को बढ़ा रहा था और हम अपनी कोalition पॉलिटिक्स के चलते मजबूर थे, तो हमने कई बार तो श्रीलंका के अगेंस्ट वोट किया। तो ये कमियां होती हैं कोalition पॉलिटिक्स की। कोalition पॉलिटिक्स में अगर सेंटर में एक ताकतवर सरकार नहीं बैठी है ना, तो वो फिर रीजनल एस्पिरेशंस के हिसाब से चलने लगेगी, फिर देश एक यूनाइटेड एंटिटी की तरह स्ट्रांग डिसीजंस नहीं ले पाएगा। इसीलिए हमारा जो डेवलपमेंट ट्रेजेक्टरी है चाइना से इतनी पीछे है। तो Confidence Motion में आज की डेट में हंग पार्लियामेंट आ गई है, माइनॉरिटी गवर्नमेंट्स आ गई हैं, कोalition गवर्नमेंट्स आ गई हैं। हंग पार्लियामेंट मतलब एक ऐसी पार्लियामेंट जहां पे कोई पॉलिटिकल पार्टी सरकार बना ही नहीं पा रही, मेजॉरिटी प्रूव कर ही नहीं पा रही है। तो जब भी क्या होता है कि हंग पार्लियामेंट या कोalition गवर्नमेंट बनाने वाली बात होती है तो प्रेसिडेंट किसी एक पर्टिकुलर कैंडिडेट से बोलेगा कि भाई आप फ्लोर पे आइए और अपनी सरकार बनाइए। वो फ्लोर पे आएगा, Confidence Motion पास होगा और उस Confidence Motion में अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी वाले वोट डालेंगे, हाँ हम इनको सपोर्ट देते हैं कि नहीं सपोर्ट देते। अब यहां बंदर बांट मचता है। एक पॉलिटिकल पार्टी के पास 20 एमपी है, वो बोलेगा कि भैया हमारे को कैबिनेट मिनिस्टर में होम की पोस्ट दो, फाइनेंस की पोस्ट दो। दूसरे के पास 15 है, वो बोलेगा हमको रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवेज की पोस्ट दो। तो सबको अच्छी अच्छी मिनिस्ट्री चाहिए कैबिनेट में। अभी यहां पे बंदर बांट होने लगता है, देश के लिए काम करने वाला काम खत्म हो जाता है। इसीलिए खतरनाक है कोalition गवर्नमेंट्स और हंग पार्लियामेंट हमारे देश की प्रोग्रेस के लिए। और जब कोalition पॉलिटिक्स आ जाती है, हंग पार्लियामेंट आ जाता है, तो Confidence Motion आ जाता है, क्योंकि फिर अगर पार्लियामेंट में, लोकसभा में किसी एक पर्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी की मेजॉरिटी नहीं है तो वो इधर उधर से सपोर्ट मांगेगी और सपोर्ट मांगने के बाद एक Confidence Motion पास करेगी on the floor of the house कि हाँ भाई हमको 50% से ज्यादा लोग सपोर्ट कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, और अगर कर रहे हैं तो सरकार बना लेगी और जैसे वो लोग सपोर्ट वापस खींचेंगे सरकार गिर जाएगी। तो ये होता है Confidence Motion. अगले वीडियो से सेंसर मोशन और मोशन ऑफ थैंक्स के बारे में बात करेंगे। आई होप कुछ सीखने को मिला होगा friends. Thank you for watching, have a great day.